अगर आप एक अच्छा वीडियो एडिट नहीं कर पाते हो तो यार आपको अच्छे व्यूज़ नहीं मिलने वाले। और आप में से तो काफ़ी लोग हैं जिनको पता ही नहीं यार कि इसमें ये फोटोज़ कैसे आ रही है। मतलब मान लो कि अगर आपने कुछ स्क्रीनशॉट लिया है और आप दिखाना चाहते हो तो उसको कैसे आप दिखाओगे। जैसे मैं अभी आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, ठीक है। कोई अगर आप फोटो ऐड करना चाहते हो तो कैसे फोटो ऐड करोगे, एक फोटो ऐड कर दोगे, दो फोटो ऐड कर दोगे, ये सब कैसे करोगे। और अगर आप कुछ स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो उसको कैसे यहाँ पे शो करोगे। देखिए आप देख सकते हो कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे शो हो रहा है, प्लस मैं वहाँ पर कुछ मार्क करके ऐसे दिखा रहा हूँ, ये सब कैसे करते हैं काफ़ी लोगों को नहीं पता इसके बारे में, ठीक है। या फिर अगर मैं कुछ यहाँ पे मीम्स ऐड कर देता हूँ, आप देख सकते हो कुछ वीडियो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, वीडियो यहाँ पे चल रहा है, ठीक। या फिर मैं कुछ लिख रहा हूँ तो लिखा हुआ सब कुछ आपको यहाँ पे शो कर रहा है, पूरा लिखा हुआ आ रहा है। तो यार ये सब कैसे होता है, मैं बिल्कुल एकदम सिंपल सा एप्लीकेशन बताऊंगा, एकदम आसान है इस एप्लीकेशन को यूज़ करना। काफ़ी यूट्यूबर इसी एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं। अगर आप बिल्कुल नया यूट्यूबर हो यार, अगर आपने नया नया यूट्यूब चैनल बनाया है तो आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना चाहिए। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हो, पहली बार अगर आप हमारा वीडियो देख रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। आपके लिए बहुत ढेर सारे वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो यार एक लाइक जरूर से कर देना। आइए चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपको प्ले स्टोर पे काफ़ी ढेर सारे यहाँ पर वीडियो एडिटिंग ऐप मिल जाएंगे, बट दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर बिल्कुल नए हो तो मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा एप्लीकेशन बताऊंगा जिससे आप बहुत ही अच्छे तरीके से वीडियो एडिटिंग आप कर सकते हो, ठीक है। इस एप्लीकेशन नाम है दोस्तों kinemaster. ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। हंड्रेड मिलियन प्लस इसके डाउनलोड है, ठीक है। इस एप्लीकेशन दोस्तों आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद जैसे आप ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का ये शो करेगा। यहाँ पर लिख कर आएगा न्यू प्रोजेक्ट। आपको दोस्तों सिंपली न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर रेशियो सेलेक्ट करना होता है। अगर आप लॉन्ग वीडियो बनाओगे तो आपको सेलेक्ट करना होगा सिक्सटीन रेशियो नाइन। अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाते होगे तो नाइन रेशियो सिक्सटीन या फिर वन रेशियो वन आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मुझे यहाँ पर लॉन्ग वीडियो बनाने है तो हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे सिक्सटीन रेशियो नाइन पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों अगर आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का ये kinemaster ओपन कराएगा। दोस्तों आपको पहले बता दो, अगर आप ये बीस मिनट अगर आप बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को देखकर सीख लेना तो आप दोस्तों वीडियो एडिटिंग के बारे में बहुत कुछ सीख जाओगे, ठीक है। अब आपको दोस्तों यहाँ पर मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये फोल्डर ओपन कराएगा। इसके अंदर दोस्तों अगर आपने जो भी आपने वीडियो या फिर फोटो रखे होंगे वो सब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। मैं आपको एक शॉर्टकट बता देता हूँ। अगर आप अपने सिर्फ वीडियो को देखना चाहते हो तो इस वीडियो वाले पे क्लिक कर देना, आपके सामने सारे वीडियो ओपन करा जाएंगे। अगर आप फोटो देखना चाहते हो तो फोटो वाले पे क्लिक कर देना। अगर आप दोस्तों इस ऊपर वाले पे क्लिक करोगे यहाँ पर तो दोस्तों आपके सामने ये इसमें फोटो और वीडियो दोनों साथ साथ यहाँ पर शो करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे फाइल अपना सेलेक्ट करना है। जैसे मान लो कि अगर आप फोटो अपना सेलेक्ट करना चाहते हो या फिर अगर आपने कोई वीडियो बना रखा है तो उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे मतलब फोल्डर को ओपन किए और हमारा जो वीडियो दोस्तों उस वीडियो को हमने यहाँ पे ओपन कर लिया, ठीक है। हमारा वीडियो जो है वो यहाँ पर आ चुका है। अब दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा कि एडिटिंग करना कैसे है। दोस्तों बहुत ही बेसिक चीज़ें भी सिखाऊंगा और बहुत ही हाई लेवल का भी सिखा दूंगा, मतलब आप पूरा kinemaster यहाँ पे सीखने वाले हो, ठीक है। अभी आप दोस्तों आप देख सकते हो कि हम अगर इस क्लिप को यहाँ पर अगर हम इसको सेलेक्ट करते हैं तो ऊपर यहाँ पर कुछ हमें ऑप्शन दिखते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये ऑप्शन क्या है दोस्तों, हर एक ऑप्शन के बारे में बात करेंगे, ठीक है, सब कुछ सिखाऊंगा। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि आप में से काफ़ी लोग कंफ्यूज होते होंगे कि अरे यार इसको कैसे हम रिमूव करें, ये कैसे हटेगा, मतलब ये जो वाटर मार्क है, लोगो है, इसको कैसे हटाएं यार ताकि हमारा वीडियो प्रोफेशनल दिखे। तो दोस्तों आपको घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है, आप इसको हटा सकते हो, ठीक है। चलिए मैं पहले आपको हटा के दिखाता हूँ। आप दोस्तों देख सकते हो कि अभी यहाँ पर जो शो कर था वाटर मार्क यहाँ से हट गया है। ये कैसे हटाएं दोस्तों, अभी आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, मैं आपको वीडियो के बीच में बता दूंगा कि आप इसको कैसे हटा सकते हो, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस दोस्तों, मैं इस वीडियो में समझाया हूँ, ठीक है।
अभी दोस्तों मान लो कि अगर आपका जो वीडियो का क्लिप है, अगर आपने वीडियो के क्लिप का आगे का अगर ये पोर्शन जो है इतना कट करना चाहते हो तो इसको कैसे कट करोगे, ट्रिम कैसे करोगे, बहुत ही सिंपल सा ये भी प्रोसेस है, ये भी पहले आप सीख लो, ठीक है। आपको अपने वीडियो क्लिप को सिलेक्ट करना है, आपके सामने ऊपर यहाँ पे ऑप्शन आएगा ट्रिम का। अब आपको दोस्तों ट्रिम पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलता है। अगर आप लेफ्ट का कट करना चाहते हो तो trim left, trim live right और यहाँ पे स्प्लिट है, और यहाँ पे एक है स्प्लिट के साथ में अगर आप फिनिश करना चाहते हो तो मान लो कि मुझे लेफ्ट साइड का यहाँ पे कट करना है, ठीक है, तो हम यहाँ पे ट्रिम लेफ्ट पे क्लिक कर देंगे। देख सकते हो उतना पोर्शन हमारा आगे का जो है वो कट गया। आपको लगता है यार हमने तो यहाँ पे गलती से कट कर दिया, इसको हमें वापस लेकर आना है, तो आप इस वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। आपके सामने आपने जो भी कट किया था ये आपके सामने दोबारा यहाँ पर आ गया, ठीक है, अंडो हो चुका है यहाँ पे। आप दोस्तों मान लो कि अगर आपको राइट साइड का कुछ पार्ट अगर आपको कट करना है तो आपको जहाँ से कट करना है उस पार्ट पर आप जाके यहाँ पे सेलेक्ट कर लो। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ट्रिम राइट पे क्लिक कर दीजिएगा। आप देख सकते हो राइट वाला पोर्शन हमारा यहाँ से कट चुका है। तो इसी तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे लेफ्ट का भी कट कर सकते हो, राइट का भी कट कर सकते हो, और दोबारा अगर उसको लेकर आना है दोस्तों तो इस अंडो वाले बटन पर आप क्लिक कर दीजिएगा, आपका वो वीडियो का जो पोर्शन है वो आ जाएगा। अब मान लो दोस्तों कि अपने वीडियो का कोई बीच का पार्ट आप कट कर निकालना चाहते हो तो बहुत ही आसान है दोस्तों। आप क्या करना, पहले जाकर आप उसको वहाँ पे ट्रिम करना, मतलब कि आप स्प्लिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करना। जैसे स्प्लिट पे क्लिक करोगे दोस्तों आपका जो वीडियो है दो भाग में यहाँ पे बट चुका है, ठीक है, देख सकते हो यहाँ से डिवाइड हो चुका है। आप जैसे मान लो कि आपको इस इतने तक आपको इसमें निकालना है, ठीक है, तो एक ट्रिम और यहाँ पे कर दो, मतलब एक स्प्लिट स्प्लिट यहाँ पे और दे दो। अब दोस्तों आप देखोगे कि आपके वीडियो का ये जो बीच का पार्ट है, ये दो, ये जो पार्ट है ये अलग हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों आप क्या करना, इस वाले पार्ट को आप सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अगर आप चाहते हो डिलीट करना तो आप इसको डिलीट भी यहाँ से कर सकते हो। जैसे आप डिलीट पर क्लिक करोगे ये पार्ट देख सकते हो आपके बीच का गायब हो चुका है। तो आप इस तरीके से अपने वीडियो का किसी भी पार्ट को दोस्तों आप कट करके निकाल सकते हो, उसको डिलीट यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। अगर आप चाहते हो दोबारा इसको रीगेन करना, दोबारा लाना चाहते हो तो बस आपको यहाँ पे ये अंडो वाले बटन पे दोस्तों आपको क्लिक करना होगा। आप अगर इस पर क्लिक करते रहोगे दोस्तों जैसे पहले था वैसे आपका ये जो वीडियो क्लिप है वो बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर क्लिक क्लिक करके यहाँ पर, ठीक है। आप देख सकते हो जैसे वीडियो स्टार्टिंग में था वैसे यहाँ पर हो गया। तो मैं आपको दोस्तों यहाँ पर ट्रिम करना सिखा चुका हूँ, ठीक। अब चलिए दोस्तों हम सीखते हैं कि कैसे इसमें कोई फोटो ऐड करते हैं या फिर दोस्तों कैसे कोई स्क्रीनशॉट ऐड करते हैं या फिर बहुत ढेर सारे अगर फोटो ऐड करना हो तो कैसे करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आप सेलेक्ट कर लो उस जगह को कि जिस जगह पे आप ऐड करना चाहते हो। तो मान लो मुझे इस जगह पे ऐड करना है जब मैंने हाथ उठा रखा है, ठीक है, यहाँ पर मुझे ऐड करना है तो आपको यहाँ पे जाना है और फिर आपको दोस्तों यहाँ पे लेयर वाले पे क्लिक करना है। इसके अंदर दोस्तों आपको पांच ऑप्शन दिखेंगे, ये सारे ऑप्शन के बारे में दोस्तों अभी हम बात कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं मीडिया के बारे में। आपको दोस्तों लेयर पर जाकर मीडिया पे क्लिक करना है और आप जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो, सिर्फ फोटो अगर आपको चाहते हो ऐड करना तो आप यहाँ पे शॉर्टकट वाले बटन पे क्लिक करना और इस पर देखना दोस्तों ये बीच वाला जो बटन है ना, अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो अब आपके फ़ोन में जितने भी फोटोज होंगे सारे फोटोज यहाँ पे शो करेंगे। अपने हिसाब से दोस्तों आप जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो आप उस फोटो को सिलेक्ट कर लो। आप देख सकते हो हमने इस फोटो को यहाँ पर ऐड कर दिया है। आप दोस्तों इस फोटो में बहुत कुछ कर सकते हो, आप एनिमेशन भी डाल सकते हो और ये बहुत कुछ है दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा। अभी दोस्तों मान लो इस फोटो का ड्यूरेशन आपको बड़ा करना है कि आप चाहते हो कि बहुत देर तक ये, ये जो फोटो है ये शो करे, तो आप इसको ड्यूरेशन देखिए दोस्तों ऐसे आप बढ़ा घटा सकते हो, ठीक है।
अगर आप चाहते हो इस फोटो को मूव करना तो आप इस फोटो पे अपना मतलब क्लिक करके इस फोटो को आप मूव करा सकते हो। इस फोटो को दोस्तों अगर आप चाहते हो बड़ा करना या छोटा करना, या फिर आपको चाहते हो तुम छोटा करके लोगो लगाना कोने में, तो आप वो भी कर सकते हो। अगर आप इस फोटो को रोटेट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप इसको रोटेट भी कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों अगर आप चाहते हो इस फोटो मतलब इस फोटोज़ के अंदर दोस्तों अगर आप कोई भी एनिमेशन डालना तो आप दोस्तों यहाँ से डाल सकते हो, ठीक है। अब आप ध्यान से देखना, जो भी आपको सिखाने वाला हूँ इस चीज़ को अच्छे से सीखना। इन एनिमेशन का मतलब होता है दोस्तों कि आपका जब फोटो स्क्रीन पे आए तो उस टाइप पे कौन सा एनिमेशन होगा। ओवरऑल एनिमेशन दोस्तों आपका फोटो जब स्क्रीन पर आए तो कौन सा एनिमेशन करेगा, और आउट स्क्रीन आउट एनिमेशन दोस्तों आपका फोटो जब स्क्रीन से हटेगा तो कौन सा एनिमेशन करेगा, ये है, ठीक है। इन एनिमेशन में दोस्तों आपको कुछ एनिमेशन यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो ऐसे ऐसे एनिमेशन है, जब आपका फोटो स्क्रीन पे आएगा तो कुछ इस टाइप का शो करेगा, ठीक है। प्लस दोस्तों नीचे ये जो नंबर लिखा है, इस नंबर दोस्तों आप जितना इंक्रीज करोगे उतना स्लो आपका मतलब जो आपका एनिमेशन है वो करेगा, और जितना अगर आप इस नंबर को कम करोगे उतना ही फास्ट आपका एनिमेशन यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो ये हो गया इन एनिमेशन। चलिए हम एक एनिमेशन यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। इसी तरीके दोस्तों यहाँ पे ओवरऑल एनिमेशन में क्या है कि जब तक आपका फोटो स्क्रीन पे शो करेगा तब तक ये एनिमेशन उसमें होता रहेगा। अब इसमें बहुत ढेर सारे एनिमेशन आपको यहाँ पे दे रखा है, आप जिस भी एनिमेशन को चाहो दोस्तों आप उस एनिमेशन को यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। इसी तरीके दोस्तों यहाँ पे आउट एनिमेशन है, जब आपका ये जो फोटो है स्क्रीन से हटेगा तो उस वक्त कौन सा एनिमेशन शो करेगा आप सेलेक्ट कर लेना, अपने हिसाब से आप इस नंबर को भी बढ़ा घटा सकते हो। आप दोस्तों आप देख सकते हो हमने यहाँ पे एनिमेशन सेलेक्ट किया है, फोटो इस तरीके से आया, कुछ इस टाइप का ओवरऑल एनिमेशन यहाँ पे किया और फिर यहाँ पे एनिमेशन यहाँ पे करता हुआ चला गया। तो इस तरीके से दोस्तों आप किसी भी फोटो में ये एनिमेशन आप यहाँ पे डाल सकते हो kinemaster से, ठीक है। अब मान लो दोस्तों कि अगर आप दो या दो से अधिक फोटो यहाँ पर ऐड करना चाहते हो तो कैसे करोगे। सिंपल सा प्रोसेस दोस्तों, जिस तरीके से आप फोटो ऐड करते हो उसी तरीके या दोस्तों आप यहाँ पे मल्टीपल फोटो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपके पूरे मतलब वीडियो के फ्रेम में आपका वो फोटो बड़ा होकर दिखे, बड़ा साइज में दिखे, तो दोस्तों आप उस फोटो को क्लिक करके उसको आप यहाँ पे इंक्रीज कर लीजिएगा, उसकी साइज़ यहाँ पे बढ़ा दीजिएगा, आपके पूरे फ्रेम में ये फोटो दिखेगा, ठीक है। मान लो कि अगर आपको स्क्रीनशॉट ऐड करना चाहते हो तो सिंपल उसी तरीके से जाना है, आपको इस स्क्रीनशॉट को यहाँ पे ऐड कर देना है। अब दोस्तों अगर आपको यहाँ पर आप उन्हें लेयर पे जाना है और मीडिया में जाना है, और अगर आप दोस्तों यहाँ पर एक आ, मोबाइल फ्रेम का अगर पीएनजी डाउनलोड किए होगे तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मैंने यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है मोबाइल फ्रेम का पीएनजी, आप देख सकते हो ये मोबाइल फ्रेम यहाँ पर आ गया और हम इसको इस पर लगा देंगे। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो आप गूगल पर जाकर लिखिएगा मोबाइल फ्रेम पीएनजी, बहुत ढेर सारे आपको पीएनजी वहाँ पर मिल जाएंगे, आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर अपना स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे यहाँ पर ऐड कर सकते हो। प्ले करने पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस टाइप का ये शो करेगा। तो ये जैसा तरीका दोस्तों जिससे आप यहाँ पे फोटोज़ या फिर अपना स्क्रीनशॉट यहाँ पर मल्टीपल फोटो ऐड कर सकते हो। आप सीखते हैं दोस्तों कि हम इसमें कैसे यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग इसमें ऐड करेंगे और स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दोस्तों ये जो ऊपर लिख कर आ रहा है या फिर हम जो टच कर रहे हो लिखा रहा है ये कैसे होगा। तो सिंपल सा प्रोसेस दोस्तों, आपको एक स्क्रीन रिकॉर्डर आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। आप प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो मोबिजेन या फिर कोई स्क्रीन रिकॉर्डर डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर ड्यू रिकॉर्डर का इस्तेमाल करता हूँ, ठीक है। फिर आपको उसी रिकॉर्डर के सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर ब्रश नाम का, ठीक है। ब्रश वाले दोस्तों आपको यहाँ पे ऑन कर देना है, मतलब इनेबल कर देना है। देख सकते हैं हमने यहाँ पे इनेबल कर रखा है तो हम यहाँ पे कुछ भी लिख ले रहे हैं। प्लस दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा कलर वाला, कलर वाले को आप सेलेक्ट करिएगा और अपने हिसाब से आप इसके मल्टीपल कलर को आप सेलेक्ट कर सकते हो। अभी देख सकते हो हमने यहाँ पे कलर चेंज कर लिया है और चलिए मैं आपको यहाँ पे और भी चेंज करके दिखाता हूँ, रेड कलर करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने कलर भी चेंज कर दिया है। अगर आप इसको मोटा करना चाहते हो मोटा या फिर पतला आप अपने हिसाब से इसको कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो का पूरा एंड तक देखिएगा दोस्तों, आप बहुत कुछ सीखने वाले हो। मैं अभी बहुत अच्छे अच्छे आपको चीज़ें सिखाने वाला हूँ इस वीडियो में, ठीक है।
अब बात करें दोस्तों कि आपको क्या करना है, इसी स्क्रीन रिकॉर्डर से आपको एक वीडियो रिकॉर्ड कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है अपने वीडियो एडिटिंग ऐप में, kinemaster में। आप जिस जगह पे इस स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऐड करना चाहते हो आप वहाँ पे जाओ, लेयर पे क्लिक करो, मीडिया पे क्लिक करो और उस वीडियो को दोस्तों जो आपने रिकॉर्ड कर रखा है उसको आप जाकर आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लो। आपकी वीडियो दोस्तों आपके सामने यहाँ पे दिखेगा, आप अपने हिसाब से उसको अरेंज कर लो कि आप कहाँ रखना चाहते हो, ठीक है। रखने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है कि आप उसको प्ले करके देख सकते हो। आप देख सकते हो कि आपके साइड में वीडियो यहाँ पे प्ले हो रहा है और जो भी हम वहाँ पे लिख रहे हैं दोस्तों सब यहाँ पे लिखा हुआ इस पे आ रहा है, मतलब जो भी टच कर रहे हैं सब यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। इस तरीके से कुछ आपको यहाँ पे शो करेगा। अब मान लो दोस्तों अगर आप देखना चाहते हो वीडियो की लेंथ देखना चाहते हो तो आप इसे साइज को घटा सकते हो और या फिर बढ़ा भी सकते हो, ठीक है। अगर आप मान लो कि अपने वीडियो का जो आपका लेंथ है अगर आप इसको ट्रिम करना चाहते हो, कट करना चाहते हो तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। आप अपने वीडियो वाले पार्ट को, मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाले जो आपका जो ये वीडियो क्लिप है इसको आप सेलेक्ट करिएगा। सेलेक्ट करेंगे ऊपर आपको ऑप्शन आएगा ट्रिम और स्प्लिट का, आप इसको सेलेक्ट करके आप इसको यहाँ पे ट्रिम वगैरह कर सकते हो, कट कर सकते हो, ठीक है। अब बात मान लो दोस्तों कि हम बात करते हैं कैसे हम इसमें मीम्स ऐड करें, जो भी वीडियो कैसे इसमें ऐड करते हैं, मीम्स वगैरह कैसे ऐड करते हैं। तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, आपको जहाँ भी ऐड करना है वहाँ पे जाओ, लेयर पे क्लिक करो, मीडिया पे क्लिक करो और आप दोस्तों जहाँ भी वो वीडियो डाउनलोड कर रखे होगे, देख सकते हो मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया है ग्रीन स्क्रीन में ये एक मीम्स है, ठीक है। इसको हमने डाउनलोड कर रखा है Youtube से, आप भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ग्रीन स्क्रीन के साथ ही आपको वीडियो मिल जाएगा Youtube पर। आप इस वीडियो को लीजिएगा और फिर दोस्तों आप इस वीडियो को मतलब सेलेक्ट करेंगे, जब आप इस क्लिप को सेलेक्ट करोगे तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आएंगे बहुत ढेर सारे। आपको दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। जैसे आप थोड़ा सा नीचे आओगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा क्रोमा की करके, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको क्रोमा की, आपको दोस्तों इसी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर यहाँ पे शो करेगा इनेबल लिखा हुआ, ठीक है। आप, आप इस बटन को इनेबल कर दीजिएगा। इनेबल करते दोस्तों आप देख सकते हो कि आपके सामने यहाँ पे जो भी ग्रीन स्क्रीन था पीछे, ये ग्रीन स्क्रीन दोस्तों यहाँ से हट चुका है, ठीक। यहाँ पे थोड़ा आपको एक एडजस्टमेंट बटन दिख जाता है, आप इससे थोड़ा और एडजस्ट कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा ग्रीन स्क्रीन दिख रहा हो पीछे तो आप इसको एडजस्ट कर सकते हो और वो रिमूव हो जाएगा। अपने हिसाब से दोस्तों आप इसको बड़ा भी कर सकते हो, छोटा कर सकते हो, इसका साइज़ भी दोस्तों आप चेंज कर सकते हो, इसको रोटेट भी कर सकते हो, ठीक है। तो आप देख, देख सकते हो दोस्तों कुछ इस टाइप का आपको शो करेगा, आप प्ले करके यहाँ पे देख लीजिएगा। तो ये था दोस्तों कि आप कैसे इसमें मीम्स वगैरह ऐड करोगे। अब बात करें दोस्तों कि अगर हम कुछ भी यहाँ पे लिख रहे हैं तो ये लिखता हुआ कैसे आ रहा है, लिखा हुआ कैसे आ रहा है, प्लस साथ साथ दोस्तों आपको नीचे देख सकते हो ये लिखा हुआ जो जा रहा है पट्टी के साथ, ये कैसे करते हैं यार, मूविंग एनिमेशन ये कैसे होता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको ये सिखाने वाला हूँ, आप ध्यान से सीखिएगा, ठीक है। आप मान लो आप जहाँ भी इसको ऐड करना चाहते हो आप वहाँ पर जाओ, लेयर पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट करके, ठीक। आप टेक्स्ट पे क्लिक करना, आप जो भी यहाँ पे लिखना चाहते हो अपने हिसाब से आप यहाँ पे लिख दो। मैंने लिखा है कि वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करें, तो भाई एक लाइक कर दो यार, ठीक है। आप इसमें फ़ोन डाउनलोड कर लेना, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू जो भी आप चाहते हो डाउनलोड कर सकते हो। हमने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया, ठीक है। लिखने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ओके है, ओके पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे ओके पे क्लिक करोगे आपके सामने इस स्क्रीन पे लिखा हुआ आ जाएगा। अगर आप चाहते हो कुछ और भी ऐड करना इसमें तो आप इस एडिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके इसमें ऐड कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। ओके कर दो। आप चाहते हो इसकी राइटिंग चेंज करना, फॉन्ट पे क्लिक करके आप इसकी राइटिंग आप चेंज कर सकते हो और भी नए नए राइटिंग आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ से कोई भी राइटिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लो।
अब अगर हम बात करें दोस्तों कि अगर इसका कलर वगैरह चेंज करना हो तो कैसे करोगे, तो दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा कलर लिखा हुआ, कलर पे आप सेलेक्ट करके आप जो भी चाहते हो उस कलर को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। चलिए हम यहाँ पर रेड वाले को सेलेक्ट करके आपको दिखा देते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों पूरा लिखा हुआ हमारा यहाँ पे रेड शो कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके दोस्तों आप यहाँ पे कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो। प्लस दोस्तों अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आप इसको एनिमेट कैसे कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे एनिमेशन दिखे होंगे कि एनिमेशन कैसे मतलब इन आएगा, इन मतलब पहली बार एनिमेशन कैसे करेगा। अब आप दोस्तों आप देख सकते हो कि लेटर बाय लेटर वाले को अगर आप सेलेक्ट करोगे यहाँ पर कुछ इस टाइप का एनिमेशन शो करेगा। जैसे ही ये वर्ड लिखा हुआ स्क्रीन पर आएगा तो लिखता हुआ आएगा, ठीक है ना, लेटर बाय लेटर आएगा। अगर आप चाहते हो इसी तरह के बहुत ढेर सारे एनिमेशन आपको मिल जाएंगे। एक बार मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो ये कुछ इस टाइप का आपको दिखेगा, ठीक। ये हो गया दोस्तों लिखा हुआ जो आप लिखे हो, ठीक है, आपको सामने यहाँ पे ऊपर शो करेगा। चलिए हम इसको डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के लिए दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है और डिलीट पे क्लिक कर दीजिएगा, ये डिलीट हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों जो नीचे लिखा हुआ जा रहा था ये कैसे किया गया था कि पट्टी के पीछे लिखा हुआ जा रहा था, तो इसलिए दोस्तों आपको फिर वहीं जाना है, टेक्स्ट पे जाना है। आप जो भी लिखना चाहते हो आप उसको अच्छे से यहाँ पर लिख दो। लिखने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर राइट साइड में डाउन में आपको आना है यहाँ पर, और फिर दोस्तों आप देख सकते हो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड कलर का, ठीक है। आपको बैकग्राउंड कलर पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर आएगा इनेबल करने के लिए, आप इनेबल पे क्लिक करो। जैसे दोस्तों आप इनेबल पे क्लिक करोगे आप देख सकते हो जितना भी लिखा हुआ था उसके पीछे एक पट्टी आ गई है ब्लैक कलर की, ठीक है, उसका बैकग्राउंड आ गया। अगर आप फुल विद बैकग्राउंड को भी इनेबल कर दिए तो आप देख सकते हो कि लंबा सा एक बैकग्राउंड आ गया पीछे, लेकिन ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट है, पीछे का भी इसमें दिख रहा है, ठीक है। आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप इसको आप फिफ्टी परसेंट पे आप इसको हंड्रेड परसेंट कर देंगे तो आप पीछे दोस्तों जो ट्रांसपेरेंट था वो ओपैक हो गया है, अब पीछे एक पट्टी आ गई है, वो दिखेगा नहीं, ठीक है। आप उस पट्टी के चाहो तो यहाँ पे कलर भी आप चेंज कर सकते हो उस बैकग्राउंड का, ठीक है। तो आप चलिए हम यहाँ पे व्हाइट बैकग्राउंड ले लेते हैं और यहाँ पे टिक पे क्लिक कर देते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों पीछे पूरा व्हाइट बैकग्राउंड आ चुका है, प्लस हमारा लिखा हुआ भी व्हाइट में था तो हमको यहाँ पे दिख नहीं रहा है। तो चलिए अपने लिखे हुए को यहाँ पर जो कलर है उसका चेंज कर लेते हैं। कलर पे यहाँ पे सेलेक्ट किए और हम यहाँ पर कोई भी कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए यहाँ पर रेड सेलेक्ट कर लेते हैं। रेड पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे टिक वाले पे क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे रेड में लिखा हुआ हमारा आ गया और पीछे व्हाइट कलर की यहाँ पे बैकग्राउंड की पट्टी आ गई, ठीक है। अब दोस्तों इसमें हम एनिमेशन डालेंगे। कैसे डालेंगे दोस्तों आप ध्यान से देखिएगा। इसमें हम की का इस्तेमाल करेंगे। हमको यहाँ पर रखना है और यहाँ से पकड़ के इसको लेफ्ट साइड में मूव कराना है, ठीक है। अब दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको इधर जाना है। आ, ये जो की वाला बटन है ना, इस की बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इसको खींच कर इधर लेकर आना है, ठीक है। यहाँ पर लेकर आ जाइए एकदम एंड वाले पॉइंट पे। अभी हम एंड पॉइंट पे आ चुके हैं। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपने वो जो लिखा हुआ है उसको पकड़ना है और उस कॉर्नर से लेकर दोस्तों आपको इस कॉर्नर तक इसको मूव कराते हुए आना है, ठीक है। स्लोली स्लोली आप मूव कराते हुए यहाँ पर आ जाओ, ठीक है। चलिए हम पहले इसको मूव करा लेते हैं। तो हम इसको सेलेक्ट करके इसको धीमे धीमे अपने उंगली से हम इसे मतलब अपने फिंगर से इसको हम यहाँ पे मूव करा रहे हैं। पूरा इसको इस कोने से उस कोने तक इसको मूव करा देना है। अब दोस्तों आप क्या करना है, अब इसको दोबारा बैक करना है और इसको प्ले करके आपको देखना है कि ये कैसे मूव हुआ है, ठीक है। चलिए हम इसको प्ले कर लेते हैं। जैसे दोस्तों आप प्ले करोगे अब आप देखोगे कि ये ऐसे ही मूव हो रहा है, मतलब आप आप यहाँ पर एक एनिमेशन दे चुके हो, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप किसी भी फोटोज के साथ आप एनिमेट कर सकते हो, कुछ भी लिखा हुआ आप एनिमेट यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो मान लो कि अगर हमारा कोई वीडियो है, इसमें बीच में हमने स्प्लिट कर दिया, दो भाग में बांट दिया, ठीक है, और भी स्प्लिट यहाँ पे कर दिए। अब मान लो कि इसमें हमको ट्रांजिशन डालना है, इफेक्ट डालना है, तो कैसे डालना है, तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, ध्यान से देखो। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, आपने जो भी वीडियो को ट्रिम किया है इस बीच में अगर आप कोई ट्रांजिशन डालना चाहते हो तो इस प्लस वाले को आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने बहुत ढेर सारे ऑप्शन आ जाएंगे, फ्री में आपको यहाँ पे मिलते हैं एनिमेशन, ठीक है। आप यहाँ पे थ्री ट्रांजिशन पे क्लिक करो, कोई भी इसमें से चाहते हो आप ट्रांजिशन इस पर इफेक्ट जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। बहुत ढेर सारे आपको इफेक्ट यहाँ पे मिल जाएंगे। प्लस दोस्तों अगर आप कुछ नया इफेक्ट चाहते हो तो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बहुत से यहाँ पे डाउनलोड भी आप कर सकते हो जो कि आपको फ्री मिलेगा। आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे ऊपर साइड में राइट साइड में कॉर्नर में आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा स्टोर, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने बहुत ढेर सारे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे ट्रांजिशन वाले, आप किसी भी ट्रांजिशन को आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। चलिए दोस्तों हम यहाँ पे एक्सेलरेशन वाले को डाउनलोड कर लेते हैं, ग्लिच वाले को डाउनलोड कर लेते हैं, सारा डाउनलोड कर लेंगे कुछ यहाँ पे, ठीक है। इसको डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है और फिर आप देख सकते हो यहाँ पे जो भी आपने डाउनलोड किया होगा आपको ऊपर साइड में यहाँ पे शो करेगा, एक्सेलरेशन, ग्लिच, जूम, ये सब मैंने डाउनलोड किया अभी, ठीक है। चलिए हम इसमें से कुछ चेक कर लेते हैं। जैसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करोगे कुछ इस टाइप का आपको यहाँ पे अफेक्ट करेगा, मतलब वीडियो में अगर आप जहाँ भी इसको ऐड करना चाहते हो उस वीडियो को पार्ट को आपको एक कट करना है, मतलब स्प्लिट कर लेना है और फिर उस प्लस प्लस वाले पे क्लिक करके आपको ये ट्रांजिशन उस पर लगा देना है, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हो, प्ले करके दिखा दूँ, कुछ इस टाइप का आपको यहाँ पे शो करेगा ट्रांजिशन। तो ये तो हो गया दोस्तों कि आप वीडियो के बीच में कहीं भी आप इसको फिल कर सकते हो। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि आपका जो भी वीडियो का क्लिप है उसके अंदर भी आप कुछ इफेक्ट डाल सकते हो और भी बहुत कुछ ऑप्शन है आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे फिल्टर का आप यूज़ कर सकते हो, इसको एडजस्ट कर सकते हो, थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा घटा सकते हो, विंटेज भी अप्लाई कर सकते हो, विंटेज का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। प्लस दोस्तों आपको यहाँ पे एक मिलता है क्लिप ग्राफिक का, क्लिक क्लिप ग्राफिक आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फिर दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे आपको यहाँ पर ट्रैवल एंड एक्टिविटी वाले मिल जाएंगे। आप जिस भी तरह का चाहते हो उस तरह का आप यहाँ पे एक ग्राफिक का इफेक्ट आप यहाँ पे ले सकते हो। पूरे वीडियो में आपको ये शो करेगा, आप जो भी यहाँ पे लिखोगे आपके सामने लिखता हुआ यहाँ पर आएगा, ठीक है। अगर आप कुछ और डाउनलोड भी करना चाहते हो सेम प्रोसेस, आपको वहीं पे स्टोर पर क्लिक करना है टॉप साइड पे, आपको बहुत ढेर सारे यहाँ पे क्लिप ग्राफिक आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, आप उसको सेलेक्ट करके आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए हम इसको एक डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर आपको बैक करना है और आपको वहीं पर जाना है जहाँ पे आप पहले थे और यहाँ पे टॉप साइड पे आपको शो करेगा, उस पर यहाँ पे क्लिक करके आप जिस भी इफेक्ट को चाहते हो, क्लिप ग्राफिक को चाहते हो, उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपके वीडियो में ये लग जाएगा और पूरे वीडियो के पार्ट तक जहाँ पर आप ये लगाओगे ट्रिम करके उतना ये शो करेगा, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, ठीक है। कुछ इस टाइप का आपके ये वीडियो में इफेक्ट आता रहेगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि यार हमने ये वाटर मार्क हटाया कैसे। तो अगर दोस्तों आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे पहली बार तो आपको यहाँ पे डिलीट का जो मतलब बटन दिख रहा है यहाँ पे डिलीट वाला, आप वहाँ पर अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा कि आप इसको परचेज कर लोगे, एनुअल का फीस इतना है और मंथली फीस इतना आपको देना पड़ेगा। अगर आप एक अच्छा यूट्यूबर बनना चाहते हो और Youtube पे अगर आप काम करना चाहते हो तो आप चाहो तो इसको खरीद भी सकते हो। और दूसरा ऑप्शन है दोस्तों, अगर आप फ्री में चाहते हो कि आपको मिल जाए बगैर वाटर मार्क का, तो आप गूगल पर जाकर टाइप कर देना कि KineMaster APK without watermark, बहुत ढेर सारे वेबसाइट पर आपको मिल जाएंगे इसका मोड एप्लीकेशन, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, हट जाता है, ठीक है। अब चलिए हम बात करें दोस्तों कि अगर हमने कोई वीडियो लिया है उसको हमने जो भी अगर ट्रिम किया है, कहीं से बीच से अगर उसको हमने स्प्लिट किया है, तो स्प्लिट करने के बाद दोस्तों अगर आप इसमें कुछ वीडियो ऐड करना चाहते हो तो एक तो एक तो ऑप्शन आता है दोस्तों लेयर से ऐड करना चाहते हो, ये लेयर से ऐड हो जाता है। दूसरा होता है दोस्तों मीडिया से। चलिए हम यहाँ पे मीडिया पे क्लिक करते हैं और कोई एक वीडियो अपना यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं। देखो मीडिया से अगर जाके आप ऐड करोगे तो क्या होगा कि आप उसी जगह पर जहाँ पर आपने अपना रेड लाइन रखा था उसी जगह पर आपका एक वीडियो ऐड हो गया। देखिए हमने यहाँ पर एक नया वीडियो ऐड कर दिया। आप इसी तरह के बहुत ढेर सारे वीडियो ऐड कर सकते हो, ठीक। आप देख सकते हो यहाँ पे वीडियो ऐड कर दिया।
अगर मैं आपको दिखा दूं कि अगर मैं लेयर से ऐड करता तो फिर क्या होता। चलिए लेयर से ऐड करके दिखाता हूँ कैसे ऐड होता है। लेयर पे क्लिक करके अगर मैं यहाँ से कोई वीडियो ऐड करूँ तो कैसे होगा। लेयर पे क्लिक किया, मीडिया पे क्लिक किया और यहाँ से अगर उस वीडियो को हम सेलेक्ट करते हैं तो ये एक लेयर बन के आ जाता है, मतलब जिसको हम साइड में भी लगा सकते हैं, ये एक लेयर बन के आ जाता है, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि वीडियो के अंदर लगाना तो आप मीडिया पे सेलेक्ट करके आप वहाँ से वीडियो लेकर आइएगा, ठीक है। अभी हम लेयर्स लेकर आए तो इस तरीके से आप समझ कि डिफरेंस की लेयर में क्या डिफरेंस है और मीडिया से वीडियो लेकर आने पे क्या डिफरेंस था। अगर आप चाहते हो इसको देर तक क्लिक करोगे तो आप इसको मूव भी करा सकते हो, एकदम लास्ट में भी आप इसको रख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप मीडिया से वीडियो लेकर आप ला, ला सकते हो और चाहो तो आप लेयर से भी सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों हम सीखते हैं इसमें और बहुत ढेर सारे कुछ है जो कि आपको सीखना चाहिए। जैसे कि दोस्तों मान लो कि अगर आप इन चार बटन में से दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर मान लो कि अगर आप वॉइस भरना चाहते हो, आवाज़ अपनी भरना चाहते हो वीडियो के अंदर, तो आप इसकी रिकॉर्डिंग पे क्लिक करना है और फिर दोस्तों आपको यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करके आप अपनी वॉइस ओवर कर सकते हो। जो भी आपने वीडियो बनाया है उसमें आप आवाज़ भर सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों भी आप काम कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। ये भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। मान लो कि अगर आपने कोई सॉन्ग डाउनलोड कर रखा है या फिर कोई एन सी एस म्यूजिक डाउनलोड कर रखा है जिसे बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना चाहते हो, तो आप इस सॉन्ग पर क्लिक करो, मतलब ऑडियो पर क्लिक करना है आपको यहाँ पर, और जिस सॉन्ग के अंदर दोस्तों आपके पास जो भी आपने गाना डाउनलोड कर रखा है इस प्लस पर क्लिक कर दीजिएगा, आपका जो गाना होगा मतलब जो सॉन्ग होगा इसके अंदर आ जाएगा। आप उसको दोस्तों देर तक क्लिक करके आप उसको अपने हिसाब से मूव करा सकते हो, जहाँ पर चाहते हो वहाँ पर इसको जाकर रख सकते हो, इसके वॉल्यूम को अप डाउन आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये था तरीका दोस्तों जिससे आप वॉइस ओवर कर सकते हो, अपने मतलब सॉन्ग को ऐड कर सकते हो। आप दोस्तों बता दें कि यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है एफएक्स का। एफएक्स में दोस्तों आपको कुछ इफेक्ट मिलेंगे, जैसे कि आप ब्लर कर सकते हो, गॉसियन ब्लर यहाँ पे होता है और एक होता है मोज़ेक। तो आप चाहते हो यहाँ पे गॉसियन ब्लर भी कर सकते हो, जैसे कि आपके पीछे कुछ अगर लिखा हुआ दिख रहा है तो आप उसको ढकना चाहते हो, मोबाइल नंबर को ढकना चाहते हो, तो आप यहाँ पे ब्लर इफेक्ट भी दे सकते हो, ठीक है। मान लो दोस्तों ये सारा चीज़ आप कर लेते हो। अब आपको सेव करना है तो इस राइट साइड में कॉर्नर पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस टाइप का ऑप्शन आएगा। आप चाहो तो फोर के में भी सेव कर सकते हो, फुल एच डी में सेव कर सक-, कर सकते हो और क्यू एच डी में भी आप यहाँ पे सेव कर सकते हो, अपने हिसाब से जो भी चाहो आप सेव कर सकते हो। तो आप यहाँ पे एफ एच डी सेलेक्ट कर लीजिएगा, थर्टी सेलेक्ट कर लीजिएगा। इतना करने के बाद दोस्तों सेव एज वीडियो पे क्लिक करिएगा। इतना क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका वीडियो यहाँ पर सेव हो जाएगा।
तो यार उम्मीद करता हूँ कि पूरा वीडियो देखकर आप सब कुछ सीख गए होंगे यार कितना इजी तरीके से हम वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। और अगर आप नया यूट्यूबर हो, बिल्कुल नया चैनल स्टार्ट किए हो, तो यार आपको यहाँ पे क्लिक करके जाकर इस प्लेलिस्ट की सारी वीडियो आप लाइन से देख लो यार, आप अपने चैनल को काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर लोगे। जी हाँ दोस्तों, न्यू यूट्यूबर क्या गलती करते हैं, उनको कैसे वीडियो अपलोड करना चाहिए, हर एक चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इस वीडियो को यार इस पर क्लिक करो, लाइन से सारी वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो यार एक लाइक जरूर से कर देना। मिलता हूँ आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।